इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ग्रैमिस्टार H10 टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल hypertension यानि की high blood pressure के इलाज के लिए किया जाता है. यह दो दवाओं से मिलकर बनी है जो उस समय blood pressure को काबू करने में मदद करती है जब किसी एक दवा का असर नहीं हो रहा होता है. यह भविश्य के किसी भी hot attack और stroke की संभावना को कम करने में मदद करता है. रमिस्टा रेच 10 टेबलेट को भोजन के साथ या बिन भोजन के और रात में बार बार पेशाप करने से बचने के लिए हो सके तो सुभा लिया जाता है. डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं, तब तक इसे लेते रहें. भले ही आपको ठीक लगे. तो भी इस दवा को अपने आपसे बंद न करें क्यूंकि उच्छ बलड प्रेश के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं. अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो प्यमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना, अपने वजन को कम करना और स्वस्ट डाइट खाना आपके बलड प्रेश को नियंतरित करने में भी मदद करेगा. इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें. मिचली आना, अपच, स्वाद में बदलाव और डाइरिया यानि की दस्थ इस दवा के कुछ आम साइड एफेक्ट हैं. अगर इन में से कोई भी आपको परेशान करता है या अधिक बिगर जाता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्श करें. अपने डॉक्टर को खानसी या गले में जलन के बारे में बता दे लेकिन यह समय के साथ ठीक हो जाता है. इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर या किड्नी में कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं. गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए. अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तेमाल हाई बलड प्रेशर या हिरदय के इलाज के लिए किया जाता है. आपको अपना बलड प्रेशर, किड्नी फंक्शन और सॉल्ट का स्तर जैसे पोटेशियम को नि नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद